हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की रियल्मी C30S फोन को आप लोग कैसे रिस्टार्ट कर सकते हो वीडाउट इस पावर बटन पे क्लिक किये अगर आपके फोन में या पावर बटन खराब हो गया या पावर बटन काम नहीं कर रहा है तो आप लोग अपने फोन को रिस्टार्ट कैसे करोगे गाइस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से क आप लिए गया इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आप लोगों को यहा पर सेटिंग dauर करना है सेटिंग करने के बाद यहाप लोगों को नीचे स्क्रोल डाउन करना है और एकड़म नीचे उप्शन देखने को मिलेगा आप लोगों को एक्सेसिबिलिटी तो इस accessibility के option पे click कर दीजिए click करने के बाद यहाँ पर एक option होगा थोड़ा सा नीचे scroll down करते ही मिलेगा accessibility menu का option तो इस accessibility menu के option पे click करना है click करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो पहला वाला option है accessibility menu shortcut जो फिलाल मेरे phone में off है और आपके phone में भी option off ही रहेगा ठीके guys तो हम ल इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपर गोईट का option आया है हम गोईट पे भी click कर देंगे click करते ही देख सकते ही यह जो option है वह हमारे phone में on हो गया है तो अभी हम सीधा back कर देंगे तो इस option को तो हमने on कर दियाए गाईस लेकिन इसको use कैसे करेंगे use करने के लिए देख सक नीचे जो हमारा बटन से बटन के साइड में यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बटन एड़ हो गया है तो इसको यह बोलते हैगा इस एक्सेसिबिलिटी शॉटकार्ट मेनु तो हम इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक पावार का उप्शन आएगा तो हम पावार के उप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं रिश्टार्ट करने के लिए ओप्शन आगे यहाँ पर क्लिक करके रिश्टार्ट कर सकते हो तो ऐसे करके जो आप लोग अपने रियल